अगला प्रश्न है, टाइलर मॉडल के अनुसार निम्न में से पाठ्यक्रम के मुख्य घटक कौन से हैं? तो चारों ऑप्शन आपके सामने हैं, आपको बताना है टाइलर मॉडल के अनुसार पाठ्यक्रम के घटक। तो सबसे पहला आपका जो ऑप्शन है, चारों ऑप्शन आप अपने आप भी देख सकते हैं, उद्देश्य, विषय सामग्री, शिक्षण मूल्यांकन, उद्देश्य शैक्षिक अनुभव, अनुभव का प्रभावी संगठन और लक्ष्य का सत्यापन। शिक्षक का, शिक्षा का उद्देश्य पाठ्य सामग्री व्यवस्थित करना, परीक्षण प्रतिपुष्टि करना और इसके साथ साथ में विषय सामग्री, शिक्षण अधिगम परीक्षण। तो चारों ऑप्शन आपके समक्ष हैं, तो इसमें आपका आंसर सही होगा बी। देख लीजिए कि उद्देश्य शैक्षणिक शैक्षिक अनुभव जो होते हैं वो पाठ्यक्रम के घटक माने जाते हैं टाइलर मॉडल के। इसके बाद में अगला प्रश्न है, अनुभवी शिक्षकों को एक विषय पर विस्तृत योजना तैयार करने की आवश्यकता नहीं होती क्योंकि, यानी जो अनुभवी शिक्षक है उसको योजना बनाने की आवश्यकता क्यों नहीं होती, उसका रीज़न बताना है। तो इसमें क्या है कि चारों ऑप्शन आप समझ सकते हैं, तो इसमें आपका सही होगा डी। जैसे वे अनुभव अनुभव से विशेषज्ञता प्राप्त कर ले लेते हैं, वे इसका संक्षिप्त प्रारूप तैयार कर सकते हैं। सही बात है, जिसको अनुभव है तो वो उसी के अनुरूप आगे अपने कार्य को बढ़ा सकता है। इसके बाद में अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन एक आदर्श शिक्षक के विशेष अभिलक्षणों को दर्शाता है? तो कौन सा ऐसा लक्षण है जो विशेष आदर्श शिक्षक के अभिलक्षण को दर्शाता है? तो आदर्श शिक्षक का लक्षण कौन सा होगा, यूं कह सकते हैं, इसमें होगा सी, एक मित्र दार्शनिक और मार्गदर्शक की भांति व्यवहार करता है, यानी मित्र वाली भी गुण उसके अंदर हैं छात्र के प्रति, और दार्शनिक तो होना ही चाहिए, और मार्गदर्शक की भांति भी व्यवहार करता हो। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किन कारणों की वजह से शिक्षा का क्षेत्र संघर्षों और भ्रांतियों से घिर चुका है? तो इसमें आपका आंसर सही होगा, देख लीजिए सारे ऑप्शन आप देख लीजिए। इसके बाद में समस्याओं के निदान के लिए कठोर वैज्ञानिक जांच का अभाव, ये वो कारण है जिसकी वजह से शिक्षकों का संघर्ष के जो भ्रांतियाँ से घिर चुका है, शिक्षा जो है वो इन भ्रांतियों से घिर चुकी है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से एक शिक्षक को पाठ्य योजना के परिचालनात्मक परिचयात्मक अंश में छात्रों से क्या अपेक्षा रखनी चाहिए? आप देख सकते हैं चारों ऑप्शन आपके समक्ष में है। इसमें आपका सही आंसर होगा ध्यान आकर्षित करना, सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, प्रौद्योगिकी के विकास को ध्यान में रखते हुए भविष्य में एक शिक्षक की क्या भूमिका होनी चाहिए? तो जो प्रौद्योगिकी है उसको ध्यान में रखते हुए शिक्षक की क्या भविष्य में क्या भूमिका होनी चाहिए, ये आपको आंसर बताना है इसका। तो चारों ऑप्शन आप देख लीजिए, जानकारी प्रदान करना, नई पाठ्य पुस्तकों को विशेष ध्यान रखना, ये नहीं, छात्रों का मार्गदर्शन करना ज़्यादा अनिवार्य है टीचर के लिए। अगला प्रश्न है, निम्न निम्नांकित में से कौन सा शिक्षण अधिगम का स्तर नहीं है? तीनों स्तर अगर आपको याद है तो बहुत आराम से इसको पकड़ सकते हैं। भाई सबसे पहला स्तर होता है स्मृति स्तर, दूसरा होता है बोध स्तर और तीसरा होता है चिंतन स्तर। इस तरह से ऑप्शन सही होगा विभेद स्तर, ये कोई स्तर नहीं होता है। ए वाला ऑप्शन सही होगा तिरासी का। अगला प्रश्न है, शिक्षण उद्देश्यों के आधार पर किए गए ब्लूम वर्गीकरण में विभिन्न ज्ञान क्षेत्र हैं। निम्नांकित में निम्नलिखित में से कौन संज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र के विषय क्षेत्र में आता है? मैं बहुत आराम से क्वेश्चन पढ़ता हूं, अगर आपको लगता है स्लो पढ़ता हूं तो आप स्पीड बढ़ा सकते हैं। इसमें होगा आपका आंसर सही होगा विचार। अगला प्रश्न भी देख लीजिए, निम्न निम्नलिखित निम्नलिखित में से किस महापुरुष द्वारा एकीकृत शिक्षा की अवधारणा को प्रेरित प्रतिपादित किया गया है? तो किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है? श्री अरबिंदो का नाम आपको याद रखना, इन्होंने प्रतिपादित किया है एकीकृत। इसके बाद में अगला प्रश्न है, शिक्षा के स्तर को कैसे ऊपर उठाया जा सकता है? तो शिक्षा के स्तर को कैसे, ये कॉमन सवाल है, बहुत अच्छे से आप समझ सकते हैं इसके आंसर को। अच्छे शिक्षकों की नियुक्ति से, स्कूलों स्कूलों में भौतिक सुविधाएं उपलब्ध कराकर, इसके अलावा परीक्षा परीक्षण प्रणाली में सुधार करके, स्कूलों में कंप्यूटर उपलब्ध करवा कर। तो चारों ऑप्शन में से आपका सही होगा अच्छे शिक्षकों की नियुक्ति से ही ये हो सकता है कार्य।
अगला सवाल है और कूट में इसका आंसर आपको देना है। निम्नलिखित में से आज के शिक्षकों को कक्षा शिक्षण को प्रभावी ढंग से समायोजित करने के लिए किस कौशल की आवश्यकता है? तो कौन से कौशल होना चाहिए जिससे प्रभावी शिक्षण शिक्षक जो है वो कर सके, शिक्षक प्रभावी शिक्षण को कर, कार्य कर सके। तो चारों कूट दे, देख लीजिए। प्रौद्योगिकी का ज्ञान है, शिक्षण अधिगम में प्रौद्योगिकी का प्रयोग है, और इसके बाद में आ, शिक्षार्थियों की आवश्यकताओं का ज्ञान है, शिक्षण सामग्री में दक्षता है। तो सही आंसर आपका क्या होगा? इसमें प्रौद्योगिकी का, इसमें सभी सही होंगे। ये दूसरा वाला भी सही है, तीसरा वाला भी सही है, और ये तीसरा और चौथा भी सही है, पहला वाला गलत है। इस तरह से ऑप्शन सी सही होगा। अगला प्रश्न देख लीजिए, और प्रश्न है एक शिक्षक का मूल्य कर्तव्य है। ये भी आप बहुत आराम से बता सकते हैं, बहुत टफ नहीं है। एक शिक्षक का मूल कर्तव्य क्या है? तो छात्रों के बौद्धिक स्तर को बढ़ाना, छात्रों के भौतिक स्तर में सुधार करना, छात्रों के बहुमुखी विकास में सहायता करना, छात्रों के छात्रों में मूल्यांकन प्रणाली की आत्म आत्मसात करना। तो इसमें क्या है, छात्रों का अगर बहुमुखी विकास कर सकता है तो ऊपर वाले तो दोनों ऑप्शन आ ही जाएंगे उसमें। इस तरह से आंसर सी इसका सही होगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी एक अच्छे शिक्षक की सबसे अधिक महत्वपूर्ण गुणवत्ता है? तो सबसे महत्वपूर्ण गुणवत्ता को तलाश करना है। देख लीजिए, सम, समय पालन और सत्यवादिता, सामग्री में श्रेष्ठता प्राप्त करना, सामग्री में श्रेष्ठता और प्रतिक्रिया प्रतिक्रियाशील, और सामग्री में श्रेष्ठता और सामाजिक वृत्ति का होना। ये वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है, डी, सामग्री श्रेष्ठता और सामा सामग्री श्रेष्ठता और सामाजिक वृत्ति का होना। अगला सवाल है, एक शिक्षक का शिक्षण संस्था में समायोजन का प्राथमिक दायित्व निम्नलिखित में से किस किसका माना जा मान, मानता है? तो इसमें क्या है कि छात्र का, प्राचार्य का, स्वयं शिक्षक का, समुदाय का। चारों ऑप्शन आपके समक्ष हैं। स्वयं शिक्षक, भाई शिक्षक अगर सही कार्य करेगा तो प्राथमिकता का दायित्व जो है वो शिक्षक पे है। शिक्षक डायरेक्ट बच्चों से जुड़ा हुआ होता है। अगला सवाल है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? तो सत्य कथन की पहचान आपको करना है। चारों आप ऑप्शन देख लीजिए। इसमें है पाठ्यक्रम पाठ्यचार्य का चर्या का एक संलग्न संलग्न जो है, ये ऑप्शन ए बिल्कुल सही होने वाला है।
अगला प्रश्न है, एक अच्छे शिक्षक में सबसे महत्वपूर्ण गुण कौन सा होना चाहिए? चारों ऑप्शन आपके समक्ष हैं और सबसे अच्छा गुण तलाश करना है शिक्षक में। तो सबसे अच्छा गुण तो यही है कि उसे विषय जो होता है उसका अच्छा ज्ञान हो। अगर विषय का अच्छा ज्ञान नहीं है तो वो आखिरकार बच्चों को मार्गदर्शन है, उनके जो बारे में समस्याएं हैं, हर चीज़ को किस तरह से निवारण कर पाएगा। इसके बाद में अगला प्रश्न है, एक संस्था संसाधन एक संसाधन शिक्षक के शिक्षण में आने वाली सबसे महत्वपूर्ण चुनौती कौन सी होती है? तो सबसे महत्वपूर्ण चुनौती आपको पता करनी है, तो वो है शिक्षण के साथ पाठ्यक्रम की गतिविधियाँ। डी वाला ऑप्शन मेरे ख्याल से बिल्कुल सही होगा, यही सही है, यही हाँ सही है। आगे आप सभी देख लीजिए। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद की स्थापना किस वर्ष में हुई है? मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसमें आंसर आपका सही कौन सा होगा? राष्ट्रीय शिक्षण अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद, ये याद रखिए। तो इसमें जो 1961 में इसकी स्थापना हुई है राष्ट्रीय शिक्षण अनुसंधान की। अगला प्रश्न है, अधिगम प्रक्रिया के निम्नलिखित चरणों में से कौन उपयुक्त क्रम में नहीं है? तो उपयुक्त क्रम में कौन नहीं है अधिगम प्रक्रिया के? तो अभिप्रेरणा तो होती है, बाधा भी होती है, अनुक्रिया भी होती है। कहने का मतलब ये है कि इसमें लक्ष्य जो है वो नहीं होगा। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न है, बच्चे की सृजनात्मकता के लिए सबसे बड़ा बाधक कौन सा है? तो सृजनात्मकता जो बच्चे की हो सकती है उसमें बाधक आपको बताना है, सबसे बड़ा बाधक क्या है। आप चारों ऑप्शन देख लीजिए पहले, इसके बाद में आपका आंसर सही होगा बी, आवश्यक प्रेरणा प्रदान करने में वयस्कों की असफलता। ये सबसे बड़ा कारण होता है बच्चों की सृजनात्मकता का, कि जो बड़े लोग हैं, जो एजड हैं, वो क्या होता है, वयस्क जो होते हैं वो असफल होते हैं प्रेरणा प्रदान करने में बालकों को, जिसकी वजह से सामाजिक समस्या ये खड़ी होती है और बालक वैसे ही बन जाता है जैसा समाज होता है। इसके बाद में क्या है, अगला प्रश्न देख लीजिए, शिष्य केंद्रित शिक्षा का अर्थ है, यानी छात्र केंद्रित शिक्षा का अर्थ का क्या मतलब है, क्या होता है। चारों ऑप्शन आप देख लीजिए। तो इसमें होगा शिष्यों की आवश्यकताओं एवं आकांक्षाओं के अनुकूल शिक्षा।
ऑप्शन सी सही होगा। अगर शिष्यों की आवश्यकताओं एवं आकांक्षाओं के अनुकूल शिक्षा है तो उसे शिष्य केंद्रित यानी शिष्य केंद्रित या क्या कहते हैं बालक केंद्रित शिक्षा कहा जा सकता है। अगला प्रश्न देख लीजिए, अट्ठानवे नंबर प्रश्न है और इसमें जो है मिलान करना है। सूची वन को सूची सेकंड से आपको मिलान करना है और फिर इसके बाद में इसका आंसर देना है। तो इसमें कैसे मिलान किया जाए, देखिए, तो इसमें मिला लीजिए। इसमें सबसे पहले क्या होगा, यहाँ से मिला शारीरिक विकास, इसमें जो चल सकता है, और डी वाला जो ऑप्शन है ए का विकास, ए का होगा थ्री, इस तरह से मिला लीजिए। खैर आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, मूल्य मूल पाठ्यचर्या किस पर बल नहीं देती? तो मूल जो पाठ्यचर्या है वो किस पर बल नहीं देती, इसका आंसर आपको देना है समस्या समाधान पर यह बल नहीं देती है, और आंसर बी बिल्कुल सही होगा। इसके बाद में अगला प्रश्न है, क्रियात्मक पाठ्यचर्या के अभिकल्प में रुचि रखने वाले पाठ्यचर्या निर्माता को किसकी समझ की आवश्यकता है? तो इसका आंसर सही होगा, देख लीजिए, पहचान लीजिए पहले चारों ऑप्शन, और ये आंसर बिल्कुल सही होता है जिसमें उपर्युक्त सभी सही होते हैं, ज़्यादातर आंसर वो सही होता है। खैर यहाँ पे देख लीजिएगा एक बार चारों ऑप्शन पढ़िए ज़रूर। शिक्षा दर्शन है, मनोवैज्ञानिक सिद्धांत है और शिक्षकीय प्रक्रियाएं हैं। अगला प्रश्न है, मूल पाठ्यचर्या में क्या होता है? तो क्या होता है इसमें, इसमें ऐसी ऐसी विषय वस्तु जिसे बच्चे स्कूल में अनावर्तता सीखते हैं, ये आंसर इसका सही होगा। अगला प्रश्न है, अध्यापक शिक्षा के पाठ्यक्रम की क्रियान्वित की जिम्मेदारी प्रत्यक्षता है। तो ये आंसर इसमें सही होगा, एन सी टी आई, ये वाला आंसर आपका बिल्कुल सही होगा, सी वाला ऑप्शन। उम्मीद करता हूँ सारे क्वेश्चन आपको अच्छे लगे होंगे। कोई अगर इसमें गलती है तो ज़रूर मुझे बताइएगा, अन्यथा कोई बात नहीं। इससे पहले की वीडियो अगर नहीं देखी तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिए, हो सकता है आपके काम की हो, अन्यथा कोई बात नहीं। धन्यवाद।